नमस्कार दोस्तों, इनुवस्टाल फैक्ट्स हिंदी चनल में आप लोगोगों का स्वागत है। चेक आउट किजिए तो चलिए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं हमारे प्रिथिवी अपने निर्मान के समय आज जैसी बिल्कुल भी नहीं थी या किसी आग के गोले की समान गर्म थी इसमें ना ही पानी मौझूद था और ना ही अक्सिजन मौझूद थी हमारे प्रि प्रिथिवी पर जीवन क्या मुंकिन बनाया है ऐसी कुछ घटनाओं के बारे में आज हम बात करने बाले हैं प्रिथिवी पर जीवन संभवों इसके लिए पहली घटना थी सोरव मंडल में प्रिथिवी का स्तान सोरव मंडल में प्रिथिवी जीस्तान पर स्तीत है उसे गो वर्थे में कहा जाए तो पृथिवी ना ही मंगल जितनी थंडी है और ना ही सुक्र जितनी गर्म है इस खेत्र में रहने की कारण पृथिवी पर जीवन का संभव उपाया यानि कि पानी जो है ओ तरल लावस्ता पृथिवी पर मौजुद रहे पाया हम जानते हैं कि पृथिवी अपनी अर्वीट पर घुमती हुई सुरिया की परिक्रमा करती है जिसकी चलते दिन रात और मोसम में बदलाव होते हैं किन्दु पृथिवी का अपनी अर्वीट पर बने रहना संभव नहीं था और एसी स्तिती में पृथिवी पर जीवन भी बवब नहीं ओ पाता इहां माना जाता है कि पृथिवी का निर्मार कोश समय बात मंगल ग्रह जितना बड़ा ही एक ग्रह जिसका नाम थीया था पृथिवी से ठक्राय था जिसके बदल चंदु निर्मार हुआ चंदु एव कौने से पृथिवी को स्तिर्ता मिली चंदु द्वारा लगाये गुर्त्वा पर्षण बल के कारण प्रिथिवी अपने अर्बीट पर ही सुर्यग चारोप परिक्रमा कर पाया। प्रिथिवी को स्तीर्ता तो मिल गई और यह असकान पानी के लिए भी अनुकुल हो गया। पर प्रिथिवी पर पानी पहले से ही मौजुत नहीं था। धर्थि की बनावट के 50 कुरोड बर्ष बाद प्रिथिवी पर अंतरिक से उलका पिंडों की बहचार होने लगी। यह उलका पिंड अपने साथ बर्ब के रुप में पानी को लाते रहे। करोडों बर्ष तक चलने वाले इस प्रक्रिया के कारण पुर्थिवी पर उपयुक्त मातरा में पानी जमा होने लगा। और महासागर का निर्मान हुआ। धर्थि पर पाने की कमी तो पुरी हो गई। पर धर्थि पर अक्सिजेन अभी भी मौजुत नहीं था। बहले ही धर्थि पर अक्सिजेन मौजुत नहीं था। पर समुद्र के अंदर जिवन की शुरुआत के लिए परसितियां काफी हद तक अनुकुल हो गई थी। जिवन के लिए अविस्यक सभी तत्वा जैसे एमोनिया, नैट्रोजेन, कार्बन, आधी, समुद्रब के भीतर बनी, जलतापिय, चिम्नियों के अमाइध्यम से आते रहे। और इसी बएस से एक कोशिक्यों जिवो का रूप में जिवन की शुरुआत हो पाई। समय के साथ ये एक कोशिके जिव बिक्सित हुए, तता तक्रीबन दो दसमग लग साथ अरब बर्ष बाद साइनो बेक्टेरिया की उत्पति हुए, जिसने पेट पोधे की तरह ही सुर्य के प्रकास की उर्जा को प्रयोग करके अक्सिजन का निर्मार किया, और इस प्रक्र जिव ने करोडों बर्षों के बाद धर्ती के बायुमंडल को अक्सिजन से भर दिया, अक्सिजन के होने से प्रिथिवी को ओजोन लेयार के रूप में एक सुरिख्या का बज मिल गया, जिसके परणाम स्वर्भ सुर्जियर से आने वाले हानिकारक अल्ट्राभॉलेट ला अब सेक्ता के अनुसार कुछ जिव अपने सरेर में अलग-अलग अंगों का निर्माण करने लगे, आज से करीब 23 करोड साल पूर्व कुछ जिव बिख्सित होकर 20 साल का जिव में परिवर्तित होगे, जिन्हें की हम डैनेसोर कहते हैं। आज के लिए बस इतना ही, इसकी आगे की कहानी हम जानेगे इसके पाट फाइप में, तब तक के लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन को दबा दिजिए ताकि आने बली वीडियो की नोटिप्सिन आपको सबसे पहले मिले।